नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज हम 29 मार्च के टॉप फाइव करंट अफेयर्स को क्विज के माध्यम से इंटरैक्टिव वे में सॉल्व करेंगे और उसको एक्सप्लेन भी करेंगे। आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और ख़ुद भी साथ में सॉल्व करने का प्रयास कीजिएगा। और दोस्तों, इस वीडियो का जो पीडीएफ मैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया हूँ, आप वहाँ से उसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। तो आइए दोस्तों, शुरुआत करते हैं। हमारा पहला करंट अफेयर है, लक्ष्य प्रोग्राम संबंधित है। ऑप्शन देख लीजिए आप। ए, सुरक्षित प्रसव सुनिश्चित करने हेतु, बी, टीबी का भारत से उन्मूलन हेतु, सी, दो से पाँच वर्ष की आयु के बच्चों की देखरेख हेतु, डी, ठोस कचरा प्रबंधन हेतु। आपने इस क्वेश्चन को पढ़ लिया होगा दोस्तों। इसका जो करेक्ट आंसर है वह है ए, सुरक्षित प्रसव सुनिश्चित करने हेतु। दोस्तों, यह लक्ष्य प्रोग्राम में चर्चा में क्यों है? क्योंकि अभी हाल ही में जो स्वास्थ्य मंत्री हैं, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं, उन्होंने संसद में इसके बारे में बताया है कि जो जो, जो भी डेवलपमेंट इससे संबंधित हुआ है। दोस्तों, जो लक्ष्य प्रोग्राम है इसको सबसे पहले जो है सत्रह, माफ़ करिएगा, ग्यारह दिसंबर 2017 में लॉन्च किया गया था। और उसको अगर इसका जो फुल फॉर्म अगर हम देखते हैं तो क्या है, लेबर रूम क्वालिटी इंप्रूवमेंट। तो नाम से थोड़ा बहुत क्लियर हो गया होगा। दोस्तों, इसका लक्ष्य अगर हम बात करें तो क्या है कि प्रसव कक्ष और मैटरनिटी ऑपरेशन थिएटर में देखभाल की गुणवत्ता में सुधार करना। मतलब जब महिलाओं का डिलीवरी होती है तो उसमें दोस्तों उसकी गुणवत्ता में मतलब कह सकते हैं सुधार करना। मतलब क्या है, मतलब जो जब भी जो है उनका डिलीवरी होता है तो कभी-कभी मतलब उसमें उनकी मृत्यु हो जाती है, बच्चे की भी मृत्यु हो जाती है। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि या तो जो डॉक्टर हैं मतलब वो ट्रेंड नहीं है, या तो जो प्रसव केंद्र वहाँ पर कुछ आधुनिक ऐसे उपकरण नहीं उपलब्ध हैं। तो ये सब जो है सुनिश्चित करने हेतु यह प्रोग्राम लॉन्च किया गया था। और उसको अगर हम और बात करते हैं इसके बारे में तो इसमें जो है क्या है दोस्तों, प्रसव कक्ष और मैटरनिटी ऑपरेशन थिएटर के बारे में हमने देखा। और दोस्तों इसमें प्रसूति संबंधित गहन देखभाल इकाइयाँ मतलब आईसीयू सेंटर्स भी जो है डेवलप किए जाएंगे। और मतलब जितने भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं और जो आपका सी एच सीज़ हैं और जो फर्स्ट रेफरल यूनिट्स होता है उन सभी में यह कह सकते हैं या जो योजना है लागू हुई होगी। और जो प्रसव केंद्र हैं उनको एक तरीके से कह सकते हैं कि उसमें उसकी जो गुणवत्ता में उसको सुधार करना है। इसके देखिए लाभ क्या होंगे, लाभ यही होंगे कि जो मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट है, जो इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट है, उसमें कहीं ना कहीं ज़रूर कमी आएगी। ठीक है, तो ये सब जो है इसका लक्ष्य है मेनली। दोस्तों हमारा अगला करंट अफेयर है, भारतीय नौसेना का पहला प्रशिक्षण स्क्वाड्रन, फर्स्ट ट्रेनिंग स्क्वाड्रन कहाँ स्थित है? ऑप्शन देख लीजिए आप, A Kandla, B Kochi, C Tuticorin, D Port Blair. आपने इस क्वेश्चन को पढ़ लिया होगा दोस्तों। इसका जो करेक्ट आंसर है वह है बी कोची। कोची में दोस्तों यह फर्स्ट ट्रेनिंग स्क्वाड्रन स्थित है और चर्चा में इसीलिए है क्योंकि अभी हाल ही में यही मतलब जो स्क्वाड्रन या ट्रेनिंग सेंटर है वहाँ से दो शिप हैं, एक तो आई एन एस तीर है और दूसरा आई सी जी एस सारथी नामक पहले मतलब जो मैंने बताया इसी बारे में, ये दोनों जहाज़ हैं। अभी आ, इसी साल मतलब 20 से 23 मार्च के जो है बीच में एक पोर्ट एंटी रोमांटिक मेडागास्कर मतलब अफ्रीकन की कंट्री है, वहीं पर उसका दौरा किए हैं दोस्तों। ठीक है, और अगर हम बात करते हैं तो इसी मतलब जो ये पहला स्क्वाड्रन मतलब ट्रेनिंग सेंटर है। ये दोस्तों यहाँ पर दो तो शिप हमने बात किया, एक शिप और आईएनएस सुजाता भी जो है इसमें शामिल थे, ठीक है। और दोस्तों जब प्रशिक्षण स्क्वाड्रन क्या होता है, इसमें मेनली जो नौसेना नेवी और जो आईसीजी मतलब इंडियन कोस्ट गार्ड के जो मतलब नए कमीशन अधिकारी होते हैं उनको इसमें मेनली जो है प्रैक्टिकल नॉलेज दी जाती है, मतलब जो रियल वर्ल्ड एक्सपीरियंस होता है उसको जो है इसी मतलब जो दोनों शिप है मतलब जो शिप्स इसमें इंक्लूड की गई हैं उसके माध्यम से उनको एक तरीके से ट्रेन किया जाता है। तो दोस्तों ये हुआ इससे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। हमारा अगला करंट अफेयर है, भारत ने नई दिल्ली में तेरहवीं आईबीए महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में कितने स्वर्ण जीते हैं? ऑप्शन देख लीजिए आप, ए दो, बी तीन, सी चार, डी पाँच। आपने इस क्वेश्चन को पढ़ लिया दोस्तों, इसका जो करेक्ट आंसर है वह है सी चार। दोस्तों चार स्वर्ण जीते हैं भारत ने अभी इसमें महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में, जिसका आयोजन दोस्तों अभी दिल्ली में किया गया और ये तेरहवां संस्करण था, इसका हमने देखा, ठीक है। दोस्तों अगर हम और बात करें इसमें कौन कौन से इसके मतलब रैंकिंग क्या है, कौन पहले पे था कौन दूसरे पे है। दोस्तों पहले रैंकिंग में भारत है जिसने चार स्वर्ण जो है हासिल किया है। दूसरे रैंकिंग में दोस्तों चीन है जिसने जो है टोटल सात पदक पाए हैं, जिसमें तीन स्वर्ण है, एक रजत है और तीन कांस्य है, ठीक है। और दोस्तों तीसरे स्थान पर है रूस जिसने तीन पदक पाया है, एक स्वर्ण, एक रजत और एक कांस्य, ठीक है। और दोस्तों जो भारत में जो चार स्वर्ण आए हैं उसमें वो कौन कौन है, क्योंकि कभी कभी उनके भार वर्ग पूछ लेते हैं कि किस भार वर्ग में जीता है, ठीक है। दोस्तों इसमें पहली है नीतू घनघन घणघस, उन्होंने जो है 45 से 48 किलोग्राम भार वर्ग में पाया है। और दूसरे पे हैं स्वीटी बूरा जिन्होंने जो है 45 से माफ़ करिएगा 75 से इक्यासी किलोग्राम वर्ग के भार वर्ग के बीच में पाया है। और निखत जरीन दोस्तों यह 48 से 50 किलोग्राम वर्ग के भार वर्ग में है और लवलीना बोरगोहेन यह 70 से 75 किलोग्राम भार वर्ग में। दोस्तों इसमें जो निखत जरीन है यह पहले भी जीती हुई हैं, तो यह दूसरी मतलब भारतीय मुक्केबाज हो गई जो ऐसा मतलब इन्होंने कारनामा किया है। इसके पहले जो है दोस्तों जो एम सी मैरी कॉम थी उन्होंने ऐसा किया था, ठीक है। और उसको अगर हम बात करते हैं कि यह इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन आईबीए का मुख्यालय कहाँ पे है, तो लुसाने में है, स्विट्जरलैंड में है, तो ये आप ध्यान दीजिएगा। और इस मतलब जो कंपटीशन हुआ दोस्तों इसमें जो है सत्रह देश पार्ट पार्टिसिपेट नहीं किए थे। ऐसा क्यों नहीं क्यों हुआ था? क्योंकि इसमें रशिया और बेलारूस ने जो है इसमें पार्टिसिपेट किया था, तो उसका एक तरीके से कह सकते हैं कि बॉयकॉट किया था, क्योंकि हम जानते हैं कि रशिया ने दोस्तों यूक्रेन पर हमला किया है, तो इसीलिए ऐसा उन्होंने किया है, ठीक है। दोस्तों अगला करंट अफेयर है, किस देश ने हाल ही में quantum computing based telecom network link चालू किया? ऑप्शन देख लीजिए आप, ए यूएसए, बी चीन, सी भारत, डी साउथ कोरिया। आपने इस क्वेश्चन को पढ़ लिया दोस्तों, इसका जो करेक्ट आंसर है वह है सी भारत। दोस्तों भारत ने यह लॉन्च किया है यह quantum computing based telecom network link, ठीक है। और इसकी घोषणा दोस्तों अभी हाल ही में जो संचार मंत्री हैं, केंद्रीय संचार मंत्री हैं अश्विनी वैष्णव जी ने किया है। और पहले अंतर्राष्ट्रीय क्वांटम एंक्लेव जो है हो रहा था उसी में दोस्तों उन्होंने संबोधित करते हुए इसका कहा है। और ये शुरू कहाँ हुआ है दोस्तों? यह जो है जो आ, सरकारी कार्यालय हैं, मतलब जिसमें आ, मतलब जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट के ऑफिसेज हैं उसमें और जो संचार भवन है, कम्युनिकेशन जो मतलब सेंटर है उसके और जो एनआईसी है, दोनों के कार्यालयों के बीच में जो है यह चालू किया गया। तो ये भी आप ध्यान दीजिएगा, कभी-कभी ऐसा पूछ लेते हैं। और दोस्तों यह जो क्वांटम बेस्ड कंप्यूटिंग है या मतलब जो quantum based telecom network link है, इसके क्या फ़ायदे होंगे? देखिए पहले क्या होता था कि पहले मान लीजिए कोई भी दो डिपार्टमेंट है, अगर वो कम्युनिकेशन कर रहे हैं आपस में तो उसको इंटरसेप्ट करना, उसको टैप करना बड़ा आसान था, ठीक है। लेकिन जो दोस्तों अगर ये क्वांटम बेस्ड कंप्यूटिंग जो है नेटवर्क ये हो जाएगा, मतलब जो हो गया है, इसके बाद दोस्तों उसको टैप करना, इंटरसेप्ट करना आसान नहीं होगा, क्योंकि हम जानते हैं कि गवर्नमेंट ऑफिस के बीच में जो भी इंफॉर्मेशन अगर कम्युनिकेट हो रही है तो वो काफ़ी सेंसिटिव होती है। अगर उसको टैप करके इंटरसेप्ट कर लिया जाता है तो कहीं ना कहीं वो देश के लिए खतरा है। तो उस चीज़ को अवॉइड करने के लिए यह जो है लॉन्च किया गया है। और उसको ऐसा भी कहा गया है, इसमें एक चीज़ और बताई गई है, अगर कोई एथिकल हैकर है, ठीक है, अगर वह जो है ये जो मतलब कम्युनिकेशन चैनल है अगर उसको इंटरसेप्ट कर सकता करता है तो उसको हैक या फिर टैप कर सकता है, अगर ऐसा अगर ऐसा वो उसने कर दिया तो उसको 10 लाख रुपए की पुरस्कार राशि भी दी जाएगी। तो ये सब इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आप ध्यान दीजिएगा। तो हमारा अगला करंट अफेयर है, ये बिहार से 2016 का क्वेश्चन है, इसे पूछा गया है कि उन मौलिक अधिकारों का चयन करें जो भारतीय नागरिकों को प्राप्त हैं परंतु गैर नागरिकों को नहीं, ठीक है। ऑप्शन देख लीजिए आप, पहले कथन देख लीजिए। पहला कथन है भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, दूसरा कथन है कानून के समक्ष समता, तीसरा कथन है अल्पसंख्यकों के अधिकार और चौथा कथन है जीवन और स्वतंत्रता का संरक्षण। ऑप्शन देख लीजिए आप, ए एक और तीन, बी एक और चार, सी दो और चार, डी दो और तीन। आपने इस क्वेश्चन को पढ़ लिया दोस्तों, इसका जो करेक्ट आंसर है वह है ए, एक और तीन। दोस्तों भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता किसमें है? आर्टिकल 19 में है। और अल्पसंख्यकों के अधिकार दोस्तों यह आर्टिकल 29 में है। तो ये दोनों जो है आर्टिकल सिर्फ भारतीयों को मिले हुए हैं, मतलब ये फॉरेनर्स को नहीं मिले हुए हैं। तो ऐसे कौन से अधिकार है जो दोनों को मिले हुए हैं वो हम देख लेते हैं। देखिए दोस्तों आर्टिकल जो 14 है राइट टू मतलब कि इक्वलिटी बिफोर लॉ और equal protection of of law. 20 article जो है जो बंदी होते हैं, जो पकड़े जाते हैं, उनके क्या अधिकार हैं उनको उसमें ये बताया गया है। और 21 में दोस्तों आर्टिकल क्या है, right to live with dignity, मतलब इसमें राइट टू प्रिवेसी आता है। और 21 से क्या है, राइट टू एजुकेशन, ठीक है। और 23 और 24 दोस्तों हम जानते हैं कि बंधुआ मजदूरी और बाल मजदूरी को रोकने के लिए उनके क्या कह सकते हैं, उनको एक्सप्लॉयटेशन के ना हो उसका क्या अधिकार है। और 25 28 दोस्तों राइट टू रिलीजन है, ये आप सभी जानते हैं। तो दोस्तों ये हुआ आज के कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।